नमस्ते, आज का पाठ है फसल और इसके कवि हैं नागार्जुन और मैं Alpana Verma यहाँ इसे व्याख्या सहित प्रस्तुत कर रही हूँ। पाठ शुरू करने से पहले पाठ प्रवेश पढ़ते हैं। फसल शब्द सुनते ही खेतों में लहलहाती फसल आँखों के सामने आ जाती है। परंतु फसल है क्या? उसे पैदा करने में किन किन तत्वों का योगदान होता है? आपने विज्ञान विषय में पढ़ा होगा कि क्रॉप्स को कैसे कल्टीवेट किया जाता है, क्या-क्या चीज़ें उसमें ज़रूरत होती हैं। तो नागार्जुन ने अपनी कविता फसल में यह सब बताया है कि किस तरह से एक फसल को हम उसके उस स्वरूप में लाते हैं जिसे हम देखते हैं। कविता यह भी रेखांकित करती है कि प्रकृति या नेचर और मनुष्य के सहयोग से ही सृजन संभव है। बोलचाल की भाषा है कविता में और उसकी जो गति और लय है वह कविता को प्रभावशाली बनाती है। कहना न होगा कि यह कविता हमें उपभोक्ता संस्कृति के दौर में कृषि संस्कृति के निकट ले जाती है। उपभोक्ता संस्कृति जो हमारी वर्तमान संस्कृति है, आजकल हम क्या करते हैं, बाजार जाते हैं, सामान लाते हैं, खाते पीते हैं और हम कभी इस बारे में नहीं सोचते कि ये चीज़ कैसे बनाई गई है, कहाँ से इसका उत्पादन हुआ है, इस बारे में हम सोचते नहीं हैं। तो बहुत से बच्चे आप देखेंगे ऐसे हैं जिन्होंने कभी गांव नहीं देखा, जिन्होंने कभी फसल खड़ी हुई खेतों में नहीं देखी और जिनके दिमाग में अभी भी यही होता है कि खेती बाड़ी करने की ज़रूरत क्या है, बाज़ार में जाओ, अपना अन्न मतलब अनाज लेके आ जाओ, आटा ले आओ, बर्गर ले आओ, ब्रेड ले आओ, खाओ। उन्हें यह नहीं पता होता कि यह सब बनता कैसे है, आता कहाँ से है। तो हम उपभोक्ता संस्कृति में जी रहे हैं और इस दौर में इस तरह की जो कविता है हमें कृषि संस्कृति के नज़दीक लेकर जाती है। और कविता का मुख्य भाव यह है कि फसल प्रकृति और मनुष्य के द्वारा मिलजुल कर किए जाने वाले सहयोग का परिणाम है। कवि नागार्जुन आप देख सकते हैं तस्वीर में, और ये छायावादोत्तर युग के कवि हैं। इनकी भाषा में आपको तत्सम शब्दों का भी प्रयोग मिलेगा, खड़ी बोली है और इस कविता में इन्होंने प्रश्न शैली का भी प्रयोग किया है। और एक ही पंक्ति या एक ही शब्द को जब ये बार बार कहते हैं तो इसका अर्थ है कि वे उस बात पर, उस शब्द पर, उसके अर्थ पर विशेष बल देते हुए कविता को प्रभावी बनाने का प्रयास कर रहे हैं।
और इस कविता में हम देखेंगे कि भारत देश को कृषि प्रधान देश के रूप में भी हम जान पाएंगे, उसका कृषि प्रधान रूप प्रकट किया है, उन्होंने प्रयास किया है। यह कविता पाठक को कृषि समाज से जोड़ती है। कविता शुरू करते हैं। एक के नहीं, दो के नहीं, ढेर सारी नदियों के पानी का जादू। तो यहाँ कवि कह रहे हैं कि फसल को पैदा करने के लिए एक या दो नहीं बल्कि अनेक नदियों से मिलने वाला पानी अपना जादुई असर दिखाता है। और ऐसा कैसे है आप पूछेंगे। ऐसा इसलिए है, देखिए आपने विज्ञान में पढ़ा है कि जो बरसात है, बरसात कैसे होती है, ये बादल कहाँ से आते हैं, कैसे बनते हैं। जो पानी नदियों का पानी जब भाप बनकर आकाश में उड़ता है तब बादल बनते हैं, और ये ही बादल जब वर्षा ऋतु में बरसते हैं तो ये पानी फसलों को मिलता है, खेतों में फसल उगाता है, उगाने में है, अ, मदद करता है। तो इसी बात से ये कह रहे हैं कि एक या दो नदी का पानी नहीं, ढेर सारी नदियों के पानी का जादू है फसल। उस पानी के कारण ही फसल पनपती है, बढ़ती है। अब आगे कहते हैं एक के नहीं, दो के नहीं, लाख लाख, कोटि कोटि, कोटि का अर्थ होता है करोड़ों, हाथों के स्पर्श की गरिमा। हाथ किसके? किसान के। स्पर्श छूना, लाखों करोड़ों हाथों ने उसे छुआ है, उसे पाल पोस कर इतना उसको बढ़ाया है फसल को। एक पौधा जब आप लगाते हैं तो आप देखते हैं कितनी देखभाल की ज़रूरत होती है, और खेत में तो न जाने कितने पौधे होते हैं, वो उसकी फसल होती है। तो कितना श्रम किसान को करना पड़ता है। तो वे कह रहे हैं कि उसे उगाने के लिए, फसल को उगाने के लिए एक या दो व्यक्ति की नहीं बल्कि लाखों करोड़ों हाथों के द्वारा इसे छूने की गरिमा मिली है, और यह लाखों करोड़ों इंसानों के परिश्रम का, उनकी मेहनत का परिणाम है। अब आगे कहते हैं कि एक की नहीं, दो की नहीं, हजार हजार खेतों की मिट्टी का गुण धर्म। अब आपने देखा पानी चाहिए, उसको देखभाल चाहिए फसल को। अब वे बता रहे हैं कि मिट्टी चाहिए फसल उगाने के लिए और अच्छी मिट्टी चाहिए। तो वे कह रहे हैं कि एक या दो नहीं बल्कि हजारों खेतों की मिट्टी का गुणधर्म इसमें छिपा हुआ होता है।
तो कहने का अर्थ यह है कि एक दो खेतों की मिट्टी इसमें इस्तेमाल नहीं हुई, बल्कि हज़ारों खेतों की उपजाऊ मिट्टी की जो विशेषताएँ हैं, उनके गुण धर्म हैं, वे इसमें छुपे हुए हैं। तो इन शब्दों के द्वारा कवि किसान की मेहनत को दिखा रहा है, उनके महत्व को उजागर करना चाहता है कि कोई भी देश या समाज फसल के बिना नहीं रह सकता। और फसल कौन उगाता है? किसान उगाता है, खेती किसान करता है। तो इसलिए खेती करने वाले किसान का भी उतना ही महत्व होना चाहिए जितना हम अन्न को देते हैं। आगे कवि पूछते हैं कि फसल है क्या? फिर कहते हैं कि और तो कुछ नहीं, वह तो नदियों के पानी का जादू है। यानी फसल क्या है? यह तो नदियों के द्वारा पा, पानी जो लाया गया है उसके प्रभाव से पौधे बढ़ते हैं, और अगर पौधों को पानी ना मिले तो पौधे सूख जाते हैं, मर जाते हैं। तो फसल जो बढ़ती है, पनपती है, उसमें पानी का भी बहुत अधिक महत्व है। तो यह नदियों के पानी का जादू है। हाथों के स्पर्श की महिमा है। किसान बीज बोता है, पौधा जब छोटा होता है फिर उसकी देखभाल करता है। इस तरह से किसान के श्रम का परिणाम है यह फसल। भूरी काली संदली मिट्टी का गुण धर्म है। तो मिट्टी पौधे को पोषण देती है। कई पोषक तत्व तो मिट्टी में होते हैं जिसको लेकर पौधा बढ़ता है। तो यहाँ यह कह, कहा जा रहा है कि फसल के तैयार होने में मिट्टी से जो ज़रूरी पोषक तत्व मिलते हैं वे भी महत्वपूर्ण हैं, और यह जो फसल है वह मिट्टी की विशेषताएं अपने भीतर समोए हुए है। इस तरह आगे ये कह रहे हैं कि रूपांतर है सूरज की किरणों का। हमने विज्ञान में पढ़ा था कि पौधे सूरज के रोशनी की उपस्थिति में सूरज की किरणों को पाकर भोजन बनाते हैं, और सूरज की किरणें अगर नहीं होगी तो उनमें प्रकाश संश्लेषण यानी photosynthesis की प्रक्रिया नहीं हो पाएगी। तो जो पत्तियां हैं, हरी पत्तियां हैं पौधे की, वो सूरज की किरणों की प्रेजेंस में भोजन बनाती हैं। तो सूरज की किरणें भोजन के रूप में फसल में होती हैं। तो यही कह रहे हैं कि सूरज की किरणें भी उतनी ही आवश्यक तत्व हैं एक पौधे को बढ़ने के लिए जितना पानी और मिट्टी है। अब कह रहे हैं कि सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का। तो हवा भी एक पौधे के लिए, क्योंकि हवा में ऑक्सीजन है, तो यह ऑक्सीजन भी पौधे के लिए आवश्यक है। तो प्रकृति में कौन-कौन से अवयव हैं, आप देखिए, वे सभी जिनका जिक्र इस कविता में हुआ है, वे सभी पौधे को बढ़ने में, उसको पनपने में सहायता देते हैं। और इंसान का यानी कृषक का, यहाँ पर कृषक जो किसान है उसका श्रम, तो दोनों मिलकर दोनों के सहयोग की आवश्यकता है फसल को उगाने में, उसको पनपने देने में और जो वर्तमान स्वरूप हमारे सामने आता है उस तक उसे लाने में। तो हवा ने इसे, सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का, तो कहते हैं कि हवा ने इसे थिरकने और इधर उधर डोलने का गुण भी दिया है। भाव यह है कि फसल प्रकृति और मनुष्य के सामूहिक प्रयत्नों का परिणाम है और प्रकृति के तत्वों का तो महत्व है ही, साथ ही साथ किसान के परिश्रम का भी महत्व एक फसल को उगाने और उसे बड़ा करने में होता है। तो आशा है ये कविता आपको समझ में आ गई होगी। धन्यवाद।